Good morning dear students, इस क्लास के तहत सभी विद्यार्थी Lesson 10 पढ़ेंगे English Reader का। देखिए, चैप्टर का नाम दिया गया है आफ्टर Twenty Years. आफ्टर मतलब बाद में होता है, 20 मतलब 20 होता है, ईयर्स मतलब साल होता है, मतलब 20 साल बाद। ओके, देखिए लिखा है the policeman on the beat moved up the avenue impressively. The time was barely 10 o'clock at night, but chilly gusts of wind with a taste of rain in them had be depeopled the street. देखिए कुछ बुक में थोड़ा बहुत मिस्टेक है, उसको आप लोग सुधारिएगा। जैसे द टाइम वाज <coughs> ब्रॉडली लिखा ना, उसको बेयरली कर लीजिएगा, ठीक। देखिए डी और पीपल्ड अलग अलग किया है, दोनों को एक साथ कर लीजिएगा। ओके, अब यहाँ पर पहले पैराग्राफ का आप अर्थ समझिएगा। द पुलिस मैन मतलब पुलिस वाला, ऑन द बीट मतलब गश्त पर था, moved up the avenue impressively मतलब दिए गए भाग में या रोड गली में वो टहल रहा था, इम्प्रेसिवली प्रभावित तरीके से, मतलब एक पुलिस वाले की तरह दिए गए गली में चल रहा था, बीट पर था मतलब गश्त कर रहा था। The time was barely ten o'clock at night, अभी समय मुश्किल से रात्रि के 10 बजे थे। बट लेकिन चिली गेस ऑफ विंड्स मतलब जो हवा का एक ठ-, सर्द झोंका था, चिल मतलब ठंडा होता है, चिली मतलब ठंड, with a taste of rain जिसमें बारिश भी थी, इन देम हैड, ठीक है, मतलब किसमें, उस हवा में हल्की सी बारिश का टेस्ट भी था। हैड डीपीपल्ड द स्ट्रीट्स, जिसने गली को क्या कर दिया था, निर्जन कर दिया था। डीपीपल्ड मतलब बिना लोगों के, मतलब निर्जन कर दिया था। व्हेन अबाउट मिडवे, जब लगभग मध्य रास्ते पर था, ऑफ अ सर्टेन ब्लॉक, एक निश्चित भाग के, ब्लॉक मतलब होता है पार्ट, भाग जिसको कह सकते हैं। The policeman suddenly slowed his walk, police वाले ने सडनली मतलब तत्काल अपनी गति को धीमी कर लिया, अपनी चाल को धीमी कर लिया। In this, in the doorway of the darkness hardware store a man leaned. In the doorway दरवाजे की तरफ, ऑफ अ डार्कनेस अंधेरे में, ठीक है, अंधेरे हार्डवेयर स्टोर, हार्डवेयर स्टोर के पास में ए मैन लीन्ड, एक आदमी झुका हुआ था। विथ एन अनलाइटेड सिगरेट, मतलब बिना जलाए हुए सिगरेट से, इन हिज माउथ, कहाँ पर? अपने मुंह में। एज the policeman walked, जैसे ही पुलिस वाला क्या किया, वॉक किया मतलब चला, अप टू हिम, उसकी तरफ, द मैन स्पोक क्विकली, उस आदमी ने तेजी से बोला। कौन? तेजी से का मतलब क्विकली का मतलब फास्टली जिसको कह सकते, फास्ट कह सकते हैं ना, ठीक। It is all right officer, सब कुछ ठीक है ऑफिसर, he said, उसने कहा। I am just waiting for a friend, मैं तो केवल एक मित्र का इंतज़ार कर रहा हूँ। It is an appointed appointment, it is an appointment made of twenty years ago, ये हम लोगों का एक अपॉइंटमेंट है, मतलब वादा है, मेड ट्वेंटी इयर्स एगो, जो कि बीस साल पहले किया गया था। Sounds a little funny to you doesn't it, आपको थोड़ी सी ये जो हमारी बात है मजाक लग रही होगी ना। बेल, ठीक। I will explain if you had like to make certain it is all right. I will explain, मैं इसकी व्याख्या करूंगा, if you had like to make certain it is all right, यदि आप इसे निश्चित करना चाहते हैं ये सब सही है। अबाउट that long एगो, मतलब इतने लंबे साल पहले, there used to be a restaurant, a restaurant, यहाँ पर एक रेस्टोरेंट हुआ करता था, वेयर the store stands, जहाँ पर कि यह स्टोर है। बिग जॉय ब्रांडीज रेस्टोरेंट, जिसका नाम क्या था, बिग जॉय ब्रांडी रेस्टोरेंट। चलिए, अनटिल फाइव इयर्स एगो, मतलब पाँच साल पहले, सेड the policeman, police वाले ने कहा कि मतलब ये पाँच साल पहले यहाँ पर क्या हो, हो गया, स्टोर हो गया, मतलब बिग जॉय जो ब्रांडी रेस्टोरेंट था वो टूट गया। The man is the man in the doorway struck a match and lit his cigarette. वो आदमी जो दरवाजे पर था उसने माचिस जलाया, स्ट्रक अ मैच मतलब माचिस जलाया, लिट his cigarette, अपने सिगरेट को जलाने के लिए। <coughs> The light showed a pole pale, जहां पोल लिखा उसको पेल कर लीजिएगा, स्क्वायर, एक पीला, स्क्वायर का मतलब होता है चौड़ा, jawed face with keen eyes, ठीक है, चौड़ा चेहरा, विथ कीन आइज, उत्सुक आंखों से। A little white scar near his right eyebrow, एक सफेद मतलब क्या था, निशान था, धब्बा था, कहां पर, उसके आईब्रो के पास। His Scarf pin was a large diamond oddly set, और उसका, उसकी जो स्कार्फ पिन थी, स्कार्फ मतलब क्या होता है जो शर्ट के पास लगाया जाता है, was a long diamond oddly set, उस पर एक बड़ा डायमंड जो बेतरतीब तरीके से क्या था, सेट किया गया था। ओके, तो ये आफ्टर ट्वेंटी ईयर की कहानी है। आप लोगों का फर्स्ट पेज यहाँ पर मतलब क्या होता है, एंड होता है। अब हम लोग सेकंड पेज की स्टडी प्रारंभ करेंगे। जस्ट लाइक टू ब्रदर्स, ठीक जैसे दो भाई। I was eighteen and Jimmy was twenty. ठीक, अभी देखिए थोड़ा सा यहाँ पर छूट गया लग रहा है। फर्स्ट पेज पेज में हम लोग यहाँ पर चलते, ये नीचे का पार्ट हम लोग छोड़ दिए थे। ट्वेंटी इयर्स एगो टुनाइट, बीस साल पहले आज के दिन, सेड the man, उस आदमी ने कहा, I dined here at Big Joy Brandy's, हमने यहाँ पर नाश्ता किया, कहाँ पर? Big Joy Brandy's with Jimmy, किसके साथ? जिमी के साथ। और देखिए जिमी ही नाम नहीं था उसका, जिमी बेल्स नाम था। जिमी बेल्स के साथ हमने नाश्ता किया बीस साल पहले आज के की रात। My best friend, जो मेरा सबसे अच्छा मित्र था, in the finest chap in the world, chap मतलब फ्रेंड होता है, संसार के सबसे अच्छे मित्रों में वह हमारा सबसे अच्छा मित्र था। He and I were raised here in New York, वह और मैं यहाँ न्यूयॉर्क में रहा करते थे। अब देखिए, अब यहाँ पर हम लोग चलते हैं। जस्ट लाइक टू ब्रदर्स, ठीक जैसे दो भाई, टुगेदर एक साथ। I was eighteen and Jimmy was twenty, मैं अट्ठारह साल का था और जिमी बीस साल का था। द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली रात्र, नहीं, द नेक्स्ट मॉर्निंग अगले सुबह, I was to start for the west, मैंने अपनी पश्चिम की यात्रा शुरू की, टू मेक my Fortune, अपनी किस्मत बनाने के लिए। You couldn't have dragged Jimmy out of the New York, आप किसी भी तरीके से ड्रैग्ड मतलब खींच नहीं सकते थे जिमी को न्यूयॉर्क से बाहर, मतलब जिमी को आप किसी भी तरीके से न्यूयॉर्क से बाहर नहीं खींच सकते थे। ही थॉट, उसने सोचा, it was the only place on earth, उसके लिए संसार में केवल वही एक स्थान था। वेल ठीक, we agreed, हम सहमत हो गए, that might कि that we would meet here again, कि हम यहाँ पुनः मिल सकें, एग्जैक्टली ट्वेंटी इयर्स, ठीक बीस साल From the date and time, आज के दिन और समय से। No matter what our conditions, कोई मतलब नहीं कि हमारी शर्त क्या है। Might be or from what distance, कुछ भी हो और हम कितनी भी दूरी पर हों। We might have to come, हम दोनों आ सकते हैं। We figured that in twenty years each of us ought to have our destiny worked out and our fortune made. We figured, हम लोग बना लेंगे, that in our, that in twenty years, इन बीस सालों में, ईच ऑफ अस, प्रत्येक मतलब हम दोनों, ought to have our destiny, जो हमारी किस्मत में होगा, वर्कड आउट, उसको कर लेंगे, एंड our Fortune made, जो हमारी, हमारा भाग्य बनाएगा। Whatever they were going to be, किस तरीके से वो करने जा रहे हैं ये मायने नहीं रखता। चलिए, it sounds pretty interesting, जो आवाज़ थी ना थोड़ी सी मज़ेदार थी, मतलब जो शर्त थी। सेड the policeman, police वाले ने कहा आपकी वचन तो बहुत मज़ेदार है। Rather a long time between meets, इतने लंबे समय मिलने के बाद। Though it seems to me, यद्यप मुझे प्रतीत होता है, haven't you heard from your friend since you left, क्या आपने कभी अपने मित्र के बारे में सुना इतना दिन छोड़ने के बाद, मतलब जब से आपने छोड़ा है। Well yes, for a time we corresponded, कुछ समय तक हम दोनों पत्राचार करते रहे। सेड the other, दूसरे ने कहा, but a year or two, लेकिन एक अथवा दो साल में, we lost track of each other, हम दोनों ने एक दूसरे का मार्ग बदल दिया। But I know Jimmy will meet me here if he will alive, लेकिन मैं जानता हूँ जिमी मुझसे यहाँ जरूर मिलेगा यदि वो जिंदा होगा। For he always was trust staunchest old chap in the world, मुझे विश्वास है कि वह दुनिया का सबसे अच्छा मित्र है। He will never forget, वो कभी नहीं भूलेगा। I came a thousand miles to stand in this door tonight, मैं आया हजारों मील से और इस दरवाजे पर क्या हूँ, खड़ा हूँ आज रात। And it is worth it if my old partner turns up. It is worth ही बेकार हो जाएगा if my old partner turns up, यदि मेरा मित्र बदल जाता है, मतलब यह नहीं आता तो ये बेकार हो जाएगा मेरा यहाँ आना।
The waiting man pulled out a handsome watch, प्रतीक्षा करने वाले आदमी ने एक सुंदर घड़ी बाहर निकाली। The lids of it set with small diamonds, और इसके लिड मतलब कांच पर, मतलब शीशे के ऊपर छोटे छोटे क्या लगे हुए थे, हीरे लगे हुए थे। थ्री मिनट्स टू टेन, देखिए दस बजने में तीन मिनट बाकी थे। ही अनाउंस्ड, उसने घोषित किया, it was exactly ten o'clock when we parted here at the restaurant door. ये ठीक मतलब दस बजे थे जब हम दोनों ने इस रेस्टोरेंट से अलग हुए थे। The policeman said, police वाले ने कहा, I will be on my way, मैं अपने रास्ते पर हूँ। Hope my your friend comes around right, आशा करता हूँ कि आपका मित्र ठीक समय पर आ जाएगा। I should say not, मैं कह नहीं सकता, सेड the other, दूसरे ने कहा, I will give them half an hour at least, ठीक है मैं आधे घंटे, half an hour at least, कम से कम आधे घंटे मतलब और दे देंगे। If Jimmy is alive on earth, यदि जिम्मी धरती पर जिंदा होगा, he will be here by that time, वह उस समय तक निश्चित ही यहाँ आ जाएगा। गुड नाइट सर। देखिए अगले पेज पे लिखा, कहता है शुभ रात्रि श्रीमान, सेड the policeman, police वाले ने कहा, passing on along his beat, और अपने कहाँ पर चल दिया, अपनी गश्त पर चल दिया। बीट मतलब गश्त करना होता है। Trying door as he went, दरवाजों को देखते हुए जैसे ही वह गया। The man who had come a thousand miles, वह आदमी जो हजारों मील से आया था, टू फिल एन अपॉइंटमेंट, अपने वादे को पूरा करने के लिए, विद द फ्रेंड, अपने मित्र के साथ, ऑफ हिज यूथ, जो उसकी यंग अवस्था का था, smoked his cigar and waited, धूम्रपान किया और प्रतीक्षा किया। अबाउट ट्वेंटी मिनट्स, बीस मिनट के बाद ही वेटेड, मतलब उसने प्रतीक्षा किया। देखिए दस बजने में तीन मिनट बाकी था, बीस मिनट तक प्रतीक्षा किया, मतलब लगभग दस बज के सत्रह मिनट तक। And then a tall man in a overcoat, उसके बाद एक लंबा आदमी, मतलब कहाँ पर, कोट से ढका हुआ, with collar turned up to his ears, जिसका कॉलर उसके कानों तक खड़ा था, hurried across from the opposite side of this street, जो तेजी से उस गली से क्रॉस करते हुए कहाँ पर, जो उस गली की तरफ जा रहा था, he went directly to the waiting man, वो सीधे कहाँ किसके पास जाता है, उस प्रतीक्षा करने वाले आदमी के पास।
Is that you Bob, क्या यह तुम हो बॉब? He asked doubtfully, उसने संदेह में पूछा। Is that you Jimmy Wells, क्या तुम जिमी वेल्स हो? Cried the man in the door, वो आदमी जो कहाँ पर था? दरवाजे पर था। क्राइड मतलब होता है चिल्लाना, लेकिन बोला। Bless my heart exclaimed the new arrival, जो नया आने वाला था उसने उसको हार्दिक शुभकामना दी। Grasping both the other's hands, दोनों एक दूसरे के हाथ को पकड़े, विथ his own, अपने में। I was content I had find you here if you were still in existence. मैं I was contain, मैं ये रखता था, I had find, मैं पा जाऊंगा, you here, तुम्हें यहाँ, if you were still in existence, यदि तुम यहाँ बचे होगे। वेल वेल, ठीक। Twenty years is a long time, बीस साल बहुत लंबा समय होता है। The old restaurant gone Bob, वो जो पुराना रेस्टोरेंट था वो तो चला गया Bob. I wish it had lasted, ठीक है, मैं सोचता था कि यह होगा। सो we could have, ठीक है, हैड अनदर डिनर हियर, जिससे कि हम लोग यहाँ दूसरा लंच करते, नाश्ता करते, रात्रि का भोजन, डिनर मतलब होता है। How was the West treated you old man, तुम्हारे साथ पश्चिम ने में कैसा व्यवहार किया, मतलब पश्चिम में क्या बीता तुम्हारे साथ, ठीक है, you old man. चलिए बोले, it has given me everything, ठीक है, वेरी वेल, बोले मतलब वेरी वेल, मेरे उसने मुझे सब कुछ दिया। I asked it for you have change lots Jimmy, मैंने पूछा तुम में तो बहुत परिवर्तन हो गया Jimmy. I never thought you were so tall by two और थ्री इंचेस, कि तुम दो या तीन इंच क्या हो जाओगे, बड़े हो जाओगे। ओ अरे, I grew a bit after twenty years, अरे मैं तो थोड़ा सा बड़ा हो गया बीस साल के बाद, मतलब जब मैं बीस साल का हुआ। Doing well in New York Jimmy, तुमने न्यूयॉर्क में अच्छा किया जिमी। मॉडरेटली, धीरे से। I have a position in one of the city department, मेरी एक सिटी डिपार्टमेंट में, मतलब सिटी के विभाग में पोजीशन है। कमान आओ बॉब, we will, अब देखिए यहाँ पर है, We will around to a place I know of and have a good long talk about old time. चलिए हम लोग एक स्थान पर चलते हैं जिसे हम जानते हैं और हम लोग लंबी बात करेंगे अपने पुराने दिन के बारे में। The two men started up the streets, दोनों आदमी गली की तरफ शुरू कर दिए चलना। आर्म्स इन आर्म मतलब उनके हाथों में हाथ थे। The man from the west, जो आदमी पश्चिम से आया था, his egotism enlarged by success, जिसका कि इगोटिज्म मतलब जो होता है गर्व, घमंड, वो बहुत बड़ा था अपनी सफलता का। Was beginning to outline the history of his career, जिसने अपनी कैरियर की प्रत्येक चीज़ों को क्या कर दिया, बताना शुरू कर दिया। The other listened with interest, और दूसरा उसको मज़ेदार ढंग से सुन रहा था, मतलब आनंदित होकर के सुन रहा था। अब देखिए यहाँ से लिखा है, at the corner stood a drug store, कोने पर एक दुकान, मतलब किसका था, ड्रग स्टोर था, मेडिकल का स्टोर था। ब्रिलियंट विथ इलेक्ट्रिक लाइट्स, जो बिजली की प्रकाश से चकाचौंध था। When they came into the glare, जब वह उसके प्रकाश में आए, ग्लेयर ईच ऑफ देम मतलब जब वह दोनों एक दूसरे को निहारे, turned to gaze upon the other face, मुड़ कर के दूसरे का चेहरा देखे। The man from the west stopped suddenly, जो आदमी पश्चिम का था एकाएक रुका, एंड रिलीज्ड his arms, और अपने हाथों को छुड़ाया। You are not Jimmy Wells, he said, उसने कहा तुम जिमी वेल्स नहीं हो सकते। Twenty years is a long time, बीस साल बहुत लंबा समय होता है, बट not to long, लेकिन इतना लंबा नहीं, enough to change a man's nose, कि एक आदमी की नाक को क्या कर दे, परिवर्तित कर दे। It sometimes changes a good man into a bad man, ठीक है एक अच्छे आदमी को बुरा आदमी बना सकता है, इतना समय तो है। सेड the tall man, उस लंबे आदमी ने कहा, लेकिन एक अच्छे आदमी को बुरा आदमी बना सकता है। You have been under arrest for ten minutes, तुम तो दस मिनट से क्या हो, अंडर अरेस्ट हो, मतलब गिरफ्तारी में हो। Chicago police wires us, Chicago की पुलिस ने हमें वायर कर दिया था, मतलब तार कर दिया था। She wants to have a chat with you, वो तुमसे बात करना चाहती है। गोइंग क्वाइटली, सीधे चलो। Are you that sensible, और तुम्हारी इसी में समझदारी है।
Now before we go on the police station, here is a note. इसके पहले कि हम लोग पुलिस स्टेशन चलें, यहाँ पर एक नोट लिखा है। I was asked to hand over to you, जो मुझसे कहा गया है तुम्हें देने के लिए। You may read it there at the window, तुम इसको यहाँ खिड़की पर पढ़ सकते हो। It is from patrol man Bells, ये तो किसके द्वारा दिया गया? पेट्रोल मैन जो बेल्स था उसके, उसी के द्वारा दिया गया। The man from the west unfold the little piece of the paper handed over to him. उस आदमी ने जो कौन था, पश्चिम से आया हुआ था, मतलब बॉब, उसने उसको खोला, जो छोटा सा कागज का टुकड़ा था जो उसे दिया गया था। His hands was steady, उसके हाथ स्थिर थे। When he began to read, जब उसने पढ़ना शुरू किया, but it trembled a little by the time he had finished, लेकिन इस उस समय तक छोड़ा थोड़ा कांपने लगा जब वो समाप्त हुआ। The note was rather short, यद्यपि नोट बहुत छोटा था, मतलब जो लेख लिखा गया था उसमें बहुत छोटा था। क्या लिखा था नीचे दिया गया। Bob, I was at appointed place, Bob मैं एकदम निश्चित समय पर था। When you struck the match, जब तुमने मैच को जलाया, माचिस को जलाया, तो लाइट you cigar, अपना सिगार जलाने के लिए, I saw it was the face of the man, मैंने देखा कि यह उस आदमी का था, वांटेड इन शिकागो, जिसको कि शिकागो में तलाश थी। Somehow I couldn't do it myself, किसी तरीके से मैं इसे अपने से नहीं कर सका। सो I went around, इसलिए मैं यहाँ से गया, and got a plain clothes man to do the job, Jimmy. और यह कार्य करने के लिए जो मुझे करना चाहिए था, मैंने एक सादी वर्दी वाले आदमी को भेजा, जिमी। अब यहाँ पर चैप्टर समाप्त होता है। देखिए इसमें दो लोग हैं, एक जो बैड कैरेक्टर का आदमी था जिसका नाम बॉब था, जो पश्चिम में गया था, मतलब क्या किया, चोरी डकैती किया, लोगों को फ्रॉड किया, अच्छा पैसा कमाया। और दूसरा कौन था, जिमी बेल्स था, जो शिकागो में रह करके क्या बन जाता है, शिकागो नहीं न्यूयॉर्क में रह करके पुलिस वाला, पुलिस ऑफिसर बनता है। दोनों मित्र थे, लेकिन उस मित्रता में दोनों लोगों ने अपने अपने काम को किया। वो पुलिस वाला होकर के भी अपने मित्र के साथ मुरव्वत नहीं की, मतलब क्या किया, अपनी ड्यूटी को निभाया। और एक अदर पुलिस वाला आया जिसने उसको क्या किया, गिरफ्तार किया, जो सादी वर्दी में था।
एवेन्यू मतलब होता है चौड़ी सड़क, इम्प्रेसिवली प्रभाव डालने वाला, मिडवे बीच रास्ते में, अपॉइंटमेंट नियुक्त किया, ड्रैग्ड घसीटना, स्टैंस विश्वस्त किया, डाउटफुली संदेहप्रद, ग्रेस्पिंग समझना, डिपार्टमेंट विभाग, ग्लेयर, ग्लेयर मतलब चकाचौंध होता है ना, सेंसिबल समझदार, गेज मतलब निहारना, ध्यानपूर्वक देखना या घूरना, ट्रेम्बल्ड मतलब कांपना। ओके, अब देखिए यहाँ पर दिया गया है कुछ जिसको आप लोगों को क्या करना है, नोट कर लेना है, ठीक। यहाँ पर टिक द करेक्ट लगा हुआ है। इसके बाद फिल इन द ब्लैंक आप लोग बुक से पढ़ के कर लेंगे, ट्रू फॉल्स आप लोगों को एक्सरसाइज बताई जाएगी। इसके बाद देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन आंसर है आप लोग अपनी बुक में नोट कर लेंगे, क्वेश्चन आंसर, क्वेश्चन का आंसर आपको भेजा जाएगा। ये चैप्टर जो है आपका आफ्टर ट्वेंटी ईयर बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, इसको आप लोग टू आर थ्री टाइम्स पढ़ेंगे, उसके बाद आपको एक्सरसाइज बताई जाएगी। Thank you for this class.